Hello friends, Bhojan Potli में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Tasty and Healthy Kala Chana Soup. इसके लिए मैंने 1 कप काले चने को पूरी रात के लिए धोकर भिगो दिया था। सुबह एक कुकर में 1 कप चने में 2 से 2.5 कप पानी डाल के थोड़े से ग्रेट किया हुआ अदरक डाला। मैंने इसमें एक आंवला भी कस के डाल दिया है ताकि इसके न्यूट्रिशंस और ज़्यादा बढ़ जाएं। एक Dalchini का पीस, 2 Long, 3-4 Kali Mirch और थोड़ा सा नमक डाल के इसके हम कम से कम भी 8 से 10 विसल्स लगाएंगे या फिर इसकी एक विसल के बाद बिल्कुल लो फ्लेम पे 15 टू 20 मिनट्स इसे पकने देंगे। हमारा काला चना बिल्कुल पक गया है। अब हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे क्योंकि हमें इसे पीसना है। आधी चम्मच चनों को मैं हल्का सा मैश करके अलग से रख देती हूँ, जो कि हमारे सूप में गार्निशिंग का काम करेंगे। अब मिक्सी में थोड़े से पानी की सहायता से मैंने इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लिया। अब मैं फिर से एक पैन चढ़ाऊँगी, उसमें थोड़ा सा बटर डालूँगी। उसके बाद उसमें थोड़ी सी हींग डाली, थोड़ा सा Jeera डाला। जब Jeera तड़क गया तो मैंने इसके अंदर ये जो सूप का पानी स्ट्रेन किया था वो डाल दिया है। ये हमारा छौंक हो गया है। अब इसको एक उबाली आने देंगे। उसके बाद जो हमने चने का पेस्ट बनाया था वो इसमें मिक्स कर देंगे, अच्छे से मिला देंगे। अगर ये हमें ज़्यादा थिक लगेगा तो हम इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। एक उबाली आने के बाद आप इसमें जो आपने मैश किए हुए चने रखे थे वो भी मिक्स कर दीजिए। 5 से 7 मिनट के लिए इसे उबलने दीजिए। थोड़ा सा Kala Namak, Kali Mirch Powder, भुने हुए जीरे का पाउडर टेस्ट के लिए मिला दीजिए। मैंने इसमें आंवला डाला है, नहीं तो आप सर्व करते हुए इसमें आधे नींबू का रस भी निचोड़ सकते हैं, वो भी अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, तैयार होने वाला है आपका Tasty and Healthy Kala Chana Soup. Friends, हमारी सारी रेसिपीज़ के Ingredients आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप वहाँ पर चेक कर सकते हैं। बहुत से लोग सर्व करते समय इसमें कटा हुआ बारीक प्याज, हरी मिर्च भी डालना पसंद करते हैं। अगर आपको वो पसंद है तो आप ऊपर से वो भी मिक्स कर सकते हैं। मैंने सिर्फ Hara Dhania डाला है और ज़रा सा बटर डाल के इसको सर्व कर दिया। तो फ्रेंड्स, बनाइए इस विंटर काले चने का सूप, गर्मा गर्म पीजिए और अपनी राय हमें ज़रूर बताइए। Thank you.